120 डेज कंप्लीट टारगेट में आप लोगों का स्वागत है। जो भी लोग CGL, CPO, CHSL 2024 एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए ये सीरीज बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। ये है डे नंबर 24। हम लोग क्या कर रहे हैं, 120 दिनों में कंप्लीट मैथ की, अर्थमेटिक और एडवांस में दोनों की पूरी की पूरी सिलेबस को हम लोग कंप्लीट कर लेंगे टॉपिक वाइज प्रैक्टिस करते हुए। देर नहीं करते हुए हम स्टार्ट करते हैं, क्योंकि हमारा जो टॉपिक चल रहा था वो था profit and loss. Profit and loss की दो क्लासेस होंगी, ये क्लासेस और इसके बाद यानी Day 14 और Day 15 के बाद ये पूरी की पूरी profit and loss topic complete हो जाएगा। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट टॉपिक करेंगे। चलिए देर नहीं करते हुए हम स्टार्ट करेंगे क्वेश्चंस को। देखिए क्वेश्चन क्या दिया गया है, An article is sold at a certain price, if it is sold इतना percent of this price, there is a loss of इतना परसेंट। ये क्वेश्चन में दिया गया है। ध्यान से देखोगे हमें सेलिंग प्राइस बताना है। अब ध्यान से देखो, इसकी फ्रैक्शन वैल्यू आप जानते हो कितना होता है, 1/3 आप जानते हो। तो हम क्या करें, सेलिंग प्राइस को इस डिनोमिनेटर का ही एक मल्टीपल मान, मान लें। तो लेट सेलिंग प्राइस हमने मान लिया 30, तो जो बेचा गया उसका इसका कितना, इस सेलिंग प्राइस का 1/3, क्योंकि कितना कहा गया था 33 से ही 1/3, यानी 1/3, यानी सेलिंग प्राइस कितने में, 10 में। और ऐसा करने से, ये जब सेलिंग प्राइस को 10 में बेचा जा रहा है, ऐसा करने से उसको लॉस हो रहा है इतना परसेंट। अब बताओ इसकी फ्रैक्शन वैल्यू होती है कितनी, 1/3, लॉस मतलब माइनस, यानी इसको सीपी और एसपी, यानी 3 की चीज को 2 में बेचा गया और 2 की वैल्यू क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग दिया गया है, 2 की वैल्यू कितनी है 10, 5 गुना, तो 3 की वैल्यू भी कितना हो जाएगा 5 गुना, यानी 15। यानी हमें ये मिल गया कि कॉस्ट प्राइस कितना है 15। अब क्वेश्चन में आते हैं, What is the percentage profit if article is sold at 80% of its original price. Article को बेचा जाए, कितने में बेचा जाए, क्वेश्चन में एसपी हम निकाल देंगे। जो भी ओरिजिनल प्राइस था, ओरिजिनल प्राइस था 30 था, उसका 80%, इसका 80%, 80 इंटू 30 यानी 24। देखो 30 का 80%, 80 बाई 100, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, यानी 24 आ गया। यानी सीपी और एसपी का रेशियो आ जाएगा, तो मैं profit परसेंट निकाल देंगे, 3 से 5, 3 से 8, कितना का इंक्रीमेंट, 3 का profit किस पे, 5 पे, यानी सीपी पे, परसेंटेज में करना है 100 से मल्टीप्लाई, यानी 20, 20 इंटू 3 60%। देखो इस क्वेश्चन को पहले खुद से करना, उसके बाद आप मेरा सॉल्यूशन देखना, देन आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ जाएगा। अच्छा क्वेश्चन था। चलिए move to the next question. Next question में देखो क्या दिया गया है, if the selling price of seven article is equal to the cost price of eight article, what is the profit percent. ध्यान से देखो, सेवन आर्टिकल का सेलिंग प्राइस इक्वल है एट आर्टिकल के कॉस्ट प्राइस के, तो एसपी बाई सीपी का रेशियो निकाल लो। अब बताओ कितना हो जाएगा, एट बाई सेवन, यानी seven unit cost price eight unit selling price, कितने का profit हुआ, एक का profit आउट ऑफ सेवन, परसेंटेज में करना है हंड्रेड से मल्टीप्लाई, कितना परसेंट आ गया। अब वन बाई सेवन आप जानते हो परसेंटेज टॉपिक में कि इसकी फ्रैक्शन वैल्यू कितनी होती है, एक होता है fourteen point two eight percent approximate और दूसरा एग्जैक्ट होता है फोर्टीन सही टू अपॉन सेवन परसेंट। दोनों में से कोई एक दिया रहता है, डेसिमल वाला दिया गया तो ये आंसर होगा, और क्योंकि नियरेस्ट कहा गया वन डेसिमल में तो फोर्टीन पॉइंट समथिंग होगा, फोर्टीन पॉइंट समथिंग यानी fourteen point three. Option number B is the right answer. Next question पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या दिया गया है, if an article is sold for इतना, okay, there is a loss of twenty nine percent, at what should at what price should he sell, कितने में बेचा जाएगी, profit हो थर्टी वन परसेंट का। देखो लॉस हो रहा है ट्वेंटी नाइन परसेंट का, तो हंड्रेड माइनस ट्वेंटी नाइन यानी कितना हो गया सेवेंटी वन। सेवेंटी वन की वैल्यू सेलिंग प्राइस कितनी दी गई है थ्री फाइव फाइव। अब सेलिंग प्राइस निकालना है, जब गेन हो profit हो इकतीस परसेंट, इकतीस परसेंट का मतलब profit यानी बेचा कितने में, हंड्रेड प्लस इकतीस यानी एक सौ इकतीस में। ये देखो इससे कितनी बार में चला गया, पांच बार में, मल्टीप्लाई कर लोगे तो फाइव तेरह पांचे पैंसठ यानी सिक्स फाइव फाइव में बेचा जाएगा। कौन सा आंसर, देखो option number D is the right answer. और सबसे बेस्ट अप्रोच मैं बता रहा हूं, सिर्फ आपको ये लिखना है, पूरा टाइम बर्बाद नहीं करना है पूरी लिख के। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट में क्या दिया गया है, in a medical transaction seventeen times the cost price is equal to eight times the sum of cost price and selling price. देखो seventeen times of selling price यानी seventy sorry seventeen times of cost price यानी C seventeen C P is equal to eight times of sum of C P and S P, cost price plus selling price, हमने इस तरह से लिख दिया। देखो सेवनटीन सीपी है, यहां से एट सीपी माइनस इधर आएगा तो माइनस, यानी कितना हो जाएगा nine CP is equal to, यहां से एट से मल्टीप्लाई होगा यानी एट एसपी, यानी एसपी बाई सीपी कितना हो जाएगा, तो देखो ध्यान से नाइन बाई एट होगा, क्योंकि nine CP is equal to eight SP. कितने का profit हुआ, एक यून एक का profit out of eight, percentage में करना हंड्रेड से मल्टीप्लाई। आप जानते हो वन बाई एट फ्रैक्शन में कितना होता है, सॉरी परसेंटेज में ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट होता है या डेसिमल में, और फ्रैक्शन में होता है ट्वेल्व सही वन अपॉइंट टू परसेंट।
परसेंटेज टॉपिक पढ़ चुके हो, इतना स्टैंडर्ड डाटा है ना, ये तो याद होना चाहिए। वन बाई एट कैसे, जैसे देखो वन बाई फोर होता है कितना, ट्वेंटी फाइव परसेंट, तो वन बाई एट इसका आधा करोगे तो यहाँ भी ट्वेंटी फाइव का आधा साढ़े बारह, यानी ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट में देख लो क्या दिया गया हमारे पास क्वेश्चन में, ध्यान से समझना। A trader bought 640 kg of rice, okay, he sold a part of at 20% profit and rest as 5% loss. He earned a profit of 15% entire transaction. देखो एक जगह 20% का profit, दूसरे जगह 5% का लॉस, और ओवरऑल हमें दिया गया है, एलिगेशन लगाएंगे। What is the ratio of the quantity of rice he sell at 5% to the quantity of sold at 20%, यानी क्वांटिटी कितना सेल किया जाए उसका रेशियो बताना है। 5% लॉस पे जो बेचा गया था और 20% profit पे बेचा गया। देखो ध्यान से, पहले 20% का profit, profit यानी प्लस, 5% का लॉस, लॉस यानी माइनस, ओवरऑल इंटायर कितना profit हो रहा है 15% का। जो लॉस होता है उसको निगेटिव लिखते हैं। अब क्योंकि ओवरऑल दिया गया है तो हम एलिगेशन लगा दें, तो ध्यान से देखो एलिगेशन लगाते हैं तो कैसे लगाते हैं, इसमें से इसको माइनस करेंगे यानी कितना हो गया 5, फिर इसको इसमें से माइनस करेंगे तो 15 माइनस माइनस फाइव यानी 15 प्लस फाइव यानी 20। रेशियो कितना आ गया देखो ध्यान से, फोर इज टू वन। लेकिन ये रेशियो फोर इज टू वन कब आया, जब ये 20% के profit पे था और जब ये 5% के लॉस पे था। लेकिन हमें उल्टा पूछा गया है, 5% के लॉस और 20% के profit पे रेशियो, तो ये इसका फोर इज टू वन का उल्टा हो जाएगा वन इज टू वन, क्योंकि हमें लेना पड़ेगा पहले 5% वाला 1 यूनिट और 20% वाला 4 यूनिट, तो one is to four is the right answer. गलती से ये मत टिक कर देना, अदरवाइज आपका आंसर गलत हो जाएगा। देखो सारे ये क्वेश्चन देखो आपके जो मैंने 5 क्वेश्चन कराए ना, देखो मेंस 29 जनवरी 2022 सीजीएल मेंस में पूछा गया है, सीजीएल मेंस में पूछा गया है, सीजीएल मेंस में पूछा गया है 2022 के सीजीएल मेंस में पूछा गया। चलिए मूव टू द, ये भी सारे सीजीएल मेंस में ही पूछे गए। तो क्या डिफिकल्ट क्वेश्चन है? नहीं, आपके कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। चलिए move to the next. By selling an article for बाईस सौ रुपए a profit is 10% earn. If the same article is sold for 2600 then what will be the gain percent. ध्यान से देखो, profit हो रहा है 10% यानी बेचा कितने में जाएगा 100 प्लस 10 यानी 110%। 110% की वैल्यू क्वेश्चन में दे रखा है 2200, हमें कॉस्ट प्राइस निकाल दें, 100 से मल्टी 100% की वैल्यू निकाल दें तो कॉस्ट प्राइस हो गया। एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, ग्यारह से ग्यारह दूनी बाईस, यानी कॉस्ट प्राइस कितना हो गया ट्वेंटी इंटू हंड्रेड यानी टू थाउजेंड।
सेलिंग प्राइस क्वेश्चन में दिया गया है 2600, हमें profit और लॉस परसेंट में बताना है, यानी हमें रेशियो से मतलब होना चाहिए। कैंसिल, 2 से 12, 2 से 13, कितने का profit हुआ, एक का profit आउट ऑफ 12, ठीक है, आउट ऑफ 12 परसेंटेज में करना है, 100 से मल्टीप्लाई। क्या कोई गड़बड़ है क्या, आंसर कोई मैच नहीं करेगा क्या, देख लेते हैं। 110 की वैल्यू इतनी, 100 की वैल्यू यानी कितना हो गया 2000। अच्छा यहाँ पे 2 से 10 होगा ना, 10, 2 से 10, 2 से 13, यानी रुक जाओ यहाँ पे मिस्टेक था, 3, 3 प्रो का profit आउट ऑफ 10 परसेंटेज में करना है, 100 से मल्टीप्लाई यानी कितना हो जाएगा, कैंसिल एक जीरो से एक जीरो, यानी 30% आ जाएगा profit. Option D correct answer हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन भी आसान था, कोई डिफिकल्ट नहीं है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट में देखो ध्यान से, सारे मेंस के ही क्वेश्चन पूछे गए हैं। A lady sold an article 960 at some profit, okay, had he sold 800 then there is a loss is equal to the 1/3 of initial profit, what was the profit percent of the article. समझना बात को, क्वेश्चन क्या कहा गया, एक जगह बेचने पे 960 रुपये का फायदा, यानी 960 रुपये के बेचने पे profit हो रहा है, लेकिन 800 रुपये के बेच रहे हैं तो लॉस हो रहा है, और लॉस जो है वो क्या है, 1/3 ऑफ इनिशियल profit. लॉस जो है 1/3 ऑफ इनिशियल profit, यानी लॉस बाई profit का रेशियो कितना हो गया 1/3, यानी लॉस इज टू, क्योंकि पहले वाले केस में लॉस हो रहा है, लॉस इज टू profit का रेशियो कितना है, तो क्वेश्चन में वन इज टू थ्री है। अब ऐसे क्वेश्चन में हम सीपी निकालने के लिए क्या करते हैं, इन दोनों का सम निकालते हैं, इन दोनों का सम कितना है 4 यूनिट, इन दोनों का डिफरेंस लेते हैं, यानी कितना हो गया 160। एक यूनिट की वैल्यू लॉस कितना है, एक यूनिट, तो एक यूनिट निकाल लेता हूं यानी 40, ये कहीं ना कहीं सीपी रहा होगा, तो कॉस्ट प्राइस निकाल देंगे। देखो 40 एक यूनिट का मतलब यानी 40 का लॉस हुआ, तो ये सेलिंग प्राइस था, तो सीपी निकालने के लिए क्या करोगे, 800 प्लस 40 यानी 840, क्योंकि लॉस था तो ऐड कर देंगे कॉस्ट प्राइस में, ये कॉस्ट प्राइस आ गया। अब क्या कहा जा रहा है, what is the profit percent of the article, ये क्या है, रुक जाओ, there would mean loss of 1/3 of initial profit, what was the profit of the article, profit percent of the article. अच्छा देखो कॉस्ट प्राइस इतना है, सेलिंग प्राइस कितना था क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग, देखो ध्यान से 960, तो कॉस्ट प्राइस इतना है, सेलिंग प्राइस है कितना 960, कैंसिल कैंसिल, सोलह से चौदह छाके चौरासी, छः से करोगे सोलह छाके छियानवे, दो से सात, दो से आठ, कितने का profit हुआ, एक का profit. Out of seven percentage में करना है, हंड्रेड से मल्टीप्लाई, यानी हंड्रेड बाई सेवन परसेंट आ जाएगा। कौन सा आंसर हो जाएगा देख लो, option number D correct answer. क्यों? क्योंकि 840 तो कॉस्ट प्राइस आ गया, लेकिन बेच कितना में रहा था स्टार्टिंग में 960, क्योंकि ये तो एजम्पशन था ना, हैड ही सोल्ड, अगर ये 800 रुपए में बेचता तब वो कंडीशन थी। तो ये हमारा हो गया काम। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट देखो क्या दिया गया है। Some fruits were bought 15 R S 140 and equal number of fruits at 10 for R S 120। If all fruits are sold for 132 for per dozen, what is the profit percent of the entire transaction. इसको लॉजिकल अप्रोच से बचा बनाते हैं। 15 फ्रूट्स को बेच रहा है, सम फ्रूट्स बॉट 15 लाया है खरीद के 140 रुपए में, तो एक जो फ्रूट होगा उसकी कॉस्ट 140 बाई 15। दूसरे वाले केस में 10 ला रहा है फ्रूट्स 120 रुपए में, तो एक फ्रूट 120 बाई 10। और क्योंकि इक्वल नंबर ऑफ खरीद रहा है, इक्वल नंबर जितना क्वांटिटी पहले खरीद, देखो उतना ही क्वांटिटी अभी भी खरीद रहा है, तो हमें ओवरऑल कॉस्ट निकाल दें तो क्या होगा, एवरेज ले लेते हैं। ध्यान से देखोगे तो आसानी से क्वेश्चन हो जाएगा। कैसे देखो, पाँच से तीन, पाँच से पाँच दूनी दस, पाँच आठ चालीस, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, एलसीएम लोगे ऊपर में तो तीन होगा और अट्ठाईस प्लस बारह इंटू थ्री छत्तीस और टू नीचे मल्टीप्लाई रहेगा, यानी कितना हो जाएगा सिक्सटी फोर बाई सिक्स। ये क्या रहा कॉस्ट प्राइस ओवरऑल, यानी हमें कॉस्ट प्राइस आ गया हमारे पास कितना सिक्सटी फोर बाई सिक्स। अब आते हैं सेलिंग प्राइस की बात करते हैं। समझना बात को, बार एक डोजन में कितना होता है बारह, बारह फ्रूट्स को बेच रहा है 132 में, तो एक फ्रूट्स को 132 बाई बारह, ये कितनी टाइम्स में हो जाएगा ग्यारह टाइम्स में। तो ये रेशियो निकाल दोगे, रेशियो निकाल दो, यानी सिक्सटी फोर इज टू कितना हो गया सिक्सटी सिक्स, ये कितना हो गया, दो से कैंसिल करोगे बत्तीस, दो से करोगे तैंतीस, यानी कितना हो गया एक का profit हुआ, एक का profit किस पे बत्तीस पे, क्योंकि सीपी कितना था बत्तीस, परसेंटेज में करना है हंड्रेड से मल्टीप्लाई, चार से पांच, चार से सॉरी चार से पच्चीस, चार से आठ, यानी पच्चीस बाई आठ इतना परसेंट आएगा। कौन सा आंसर हो रहा है देख के ही डिनोमिनेटर में देख रहा हूँ, आठ चौके आठ लिख के चौबीस और एक पच्चीस बाई एट परसेंट। तो ये आसानी से हमने कर लिया। इसका एक लॉजिकल अप्रोच, ये लॉजिकल अप्रोच था। अगर इसको हमें रेशियो अप्रोच से करना है तो वैसे भी कर सकते हो। कैसे देखो ध्यान से, यहां पे लिखते हैं रुपीज और यहां पे लिखते हैं आर्टिकल। पहले वाले केस में रुपीज कितना है 140, आर्टिकल की बात करें तो वो कितना है 15, ये सीपी की चल रही है बात। दूसरे वाले में 120 और आर्टिकल कितना है 10। तो हमें इक्वल नंबर ऑफ आर्टिकल की बात की है तो इक्वल बनाते हैं, यानी ये 15 है और ये 10 है। इक्वल बनाने के लिए क्या करेंगे, आर्टिकल को यहाँ पे 2 से मल्टीप्लाई, यहाँ पे 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो इक्वल बन जाएगा। 2 से सभी में मल्टीप्लाई होगा तो 140 का डबल 280 यानी 30 हो गया। ये कितना हो गया 360, 3 से मल्टीप्लाई इसमें कर रहा हूं तो, और ये हो गया 30, यानी कितना हो गया देखो ध्यान से, जीरो आठ छः चौदह तीन दो पाँच एक, छः सौ चालीस रुपीज में कितना आर्टिकल खरीद रहा है, कितना आर्टिकल खरीद रहा है तो 60। तो एक आर्टिकल कितना में, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, यानी यहां से एक आर्टिकल कितने में खरीद रहा है तो 6 से कैंसिल तो नहीं होगा ना। चलो देखो ध्यान से, 64 में अगर मैं एक जीरो से एक जीरो कैंसिल करूं तो 64 में, चाहे ऐसे कर लो, देखो ध्यान से, रुको रुको, 640 में कितना आर्टिकल, 60 आर्टिकल। ध्यान से देखो, ये सीपी ओवरऑल आ गया कि 640 रुपीज, यहां पे रुपीज लिखो और यहां पे आर्टिकल, वो कितना आर्टिकल है 60। दूसरे वाले केस में क्या है, बेचने वाला एसपी के केस में क्या है कि वो बारह आर, बारह आर्टिकल को, क्योंकि एक डजन का मतलब 12 आर्टिकल, उसको बेच रहा है 132 में, तो यहां भी आर्टिकल को सेम करना है ना, तो 12 से 12 यानी कि 5 से डिवाइड कर दूं। अगर ये 5 से डिवाइड करूंगा तो ध्यान से देखो ये 12 हो जाएगा, क्योंकि आर्टिकल को हमें सेम करना होगा। 5 से डिवाइड करोगे तो ये कितना हो जाएगा, फाइव वन जा फाइव, यानी पाँच दूनी दस, पाँच अट्ठे चालीस, यानी सीपी हमें मिल गया 128 और सेलिंग प्राइस है कितना 132। कितने का profit, 4 का profit, 4 का profit आउट ऑफ 128 परसेंटेज में करना है, 100 से मल्टीप्लाई। ध्यान से देखोगे 4 से 4 से 3, 4 से 2, 8 से 4, सॉरी 4 से 8, 4 से 25, 25 बाई 8 परसेंट आया। कौन सा आंसर देखो। तो चाहे आप इस मेथड से जाओ, इसमें हम क्या करते हैं, आर्टिकल को सेम बनाते हैं, आर्टिकल को सेम बना दिया और जो सीपी और एसपी रुपीज वाला होगा वो तो profit और लॉस को डिफाइन करने शुरू कर देगा। चलिए next, a shopkeeper sold two article for इतना each, okay, one at a gain of 19% and other loss of 11%, what was the overall gain और लॉस परसेंट। देखो ध्यान से, कंडीशन याद रख लेना, फॉर्मूला बता रहा हूं, हमेशा काम आएगा और इतनी बार क्वेश्चन पूछे गए, 3-4 बार क्वेश्चन पूछे गए। लेट एसपी क्या हो, सेम हो दो आर्टिकल का, टू आर्टिकल का।
और एक बार क्या हो, एक बार एक्स परसेंट का profit हो, दूसरे बार वाई परसेंट का profit हो, तो ऐसे केस में ओवरऑल परसेंटेज profit या लॉस परसेंट क्या होता है, ओवरऑल profit या लॉस परसेंट जो होता है वो होता है 100 into X plus Y plus two X Y divided by 200 plus X plus Y. एक कंडीशन क्या होता है, profit होगा तो वहां पे लिखते हैं प्लस, लॉस होगा तो वहां पे लिखते हैं माइनस। जैसे देखो एक बार हुआ है profit यानी x की वैल्यू 19, एक बार हुआ है लॉस, लॉस हुआ है यानी y की वैल्यू माइनस ग्यारह, बस इसमें रख लो। तो ध्यान से देखो 100 इंटू उन्नीस माइनस ग्यारह यानी 8, और मल्टीप्लाई करोगे तो माइनस हो जाएगा। 19 इन देखो 2 इंटू उन्नीस यानी 2 इंटू उन्नीस इंटू ग्यारह डिवाइडेड बाई 200 प्लस 19 माइनस का 11। देखो ध्यान से ये हो गया 800 माइनस 19 दूनी होता है 38, 38 में 11 का मल्टीप्लाई करोगे तो 8, 8 3 11, 3 1 4 ओवर 200 प्लस 8 यानी 208 हो गया। ध्यान से देखो 800 में से 100 में से 18 जाएगा यानी 82 हो गया, 7 में से 4 गया यानी 3 बाई 208। बताओ कितनी टाइम्स में जाएगा। देखो ध्यान से, पहला चीज पॉजिटिव आ रहा है तो लॉस तो हो नहीं सकता, लॉस तो हो नहीं सकता। दूसरा profit होगा, पांच टाइम्स पांच परसेंट का profit नहीं होगा, एक ही बार में जाएगा यानी वन पॉइंट समथिंग का profit होगा, तो option number D correct answer हो जाएगा। क्या ये डिफिकल्ट क्वेश्चन था? नहीं। ये हमेशा याद रख लेना, जो मैंने आपको जेनरिक फॉर्मूला बताया हूं बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट, नेक्स्ट में देखो क्या दिया गया है, a trader bought 640 KG rice, he sold a part of 20% profit and rest 5% loss, okay, and entire पे 15% का profit. What is, what is the quantity of rice he sold at 5% loss? 5% loss पे जो है उसकी क्वांटिटी बताए। एक जगह profit दूसरे जगह लॉस, ओवरऑल इंटायर एलिगेशन लगाओगे, यानी पहले 20% का profit 5% का लॉस, लॉस को निगेटिव से डिनोट करते हैं, ओवरऑल 15% का profit, एलिगेशन लगाओ, बड़े में से छोटा 20 माइनस 15 यानी कि 5, इसमें से इसको माइनस करेंगे 15 माइनस माइनस 5 यानी 20, रेशियो कितना हो गया फोर इज टू वन। अब देखो ध्यान से, दोनों का मिला करके कितना है 5 यूनिट, उसकी वैल्यू क्वेश्चन में कितना है 640 केजी के बराबर है। हमें क्या कहा जा रहा है 5% लॉस पे कितना क्वांटिटी होगा, 5% लॉस वाला कौन सा केस है ये, इस पे क्वांटिटी है कितनी 1 यूनिट, 1 यूनिट की वैल्यू निकाल दो, 5 से 1, पाँच दूनी दस, पाँच आठ चालीस यानी एक सौ अट्ठाईस के जी पाँच परसेंट पे वो बेचेगा। नेक्स्ट, On selling an article for इतना the gain is 20% more than the amount of loss incurred by selling इतना। देखो ध्यान से, एक बार बेच रहा है 246.80 में, तो उसको जो profit हो रहा है 20% ज्यादा है जो लॉस इनकर्ड होगा जब वो बेचेगा कितने में, बेच कितना मेरे दूसरे वाले केस में 216 में। तो ध्यान से देखो, एक जगह यहाँ पे लॉस हो रहा है, यहाँ पे profit हो रहा है, और 20% मतलब वन बाई फाइव profit मतलब प्लस, जो लॉस जो है उससे profit 20% ज्यादा है, यानी लॉस अगर 5 यूनिट है तो profit एक ज्यादा यानी 6 यूनिट। ये रहा सीपी। इधर के केस में क्या हो रहा है profit, इधर के केस में क्या हो रहा है लॉस। अब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन में क्या कहा गया है कि अगर if the article is sold for इतना then what is the profit और गेन परसेंट। पहले सीपी तो निकाल लें, कॉस्ट प्राइस। ध्यान से देखो, इन दोनों का सम यानी 11, इन दोनों का डिफरेंस, तो डिफरेंस कितना होगा 30.80, यही होगा ना। कैसे, 16 से छियालीस जाना है यानी 30 जाना पड़ेगा, ठीक है। एक यूनिट की वैल्यू ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह अट्ठा अट्ठासी यानी 2.80। तो लॉस कितना है 5 यूनिट, 5 यूनिट की वैल्यू निकाल लो, तो 5 इंटू two point eight zero multiply कर लो, जीरो आठ पाँच चालीस, पाँच दूनी दस चार चौदह, दो अंक पे डेसिमल यानी 14 यूनिट का लॉस। तो कॉस्ट प्राइस कितना होगा, सेलिंग प्राइस में जो लॉस है उसको ऐड कर दोगे तो कॉस्ट प्राइस आ जाएगा 216 प्लस 14 यानी कि 230 का क्या हो गया कॉस्ट प्राइस। 230 रुपए कॉस्ट प्राइस है, बेचा कितने में जा रहा है 222, 220.75 में। ये क्या हुआ एसपी, ये क्या हुआ सीपी। तो बताओ क्या हुआ, 230 का खरीदा 220 में बेचा, लॉस होगा, profit हो नहीं सकता। चलो कितने का लॉस हुआ ध्यान से देखो यहां से, तो ये लॉस हुआ हमारे पास 30 में से 20 जाएगा 10, यानी nine point nine point two five का लॉस किस पे, 230 पे। परसेंटेज में करना है 100 से मल्टीप्लाई, 100 से जैसे ही मल्टीप्लाई करोगे ये डेसिमल से हट, क्योंकि जैसे ही 100 से मल्टीप्लाई करोगे हट जाएगा 100, यानी ये कितनी बार में जाएगा तेईस चौके बानवे, चार परसेंट के आसपास जाएगा, पांच परसेंट तो जाएगा नहीं, यानी 4% का लॉस हो जाएगा। अप्रोक्सीमेट निकालना था नियरेस्ट इंटीजर, क्योंकि अगर ये 920 होता, अगर ये 920 होता तो तेईस चौके बानवे होता, यानी 4% होता। 4% से हल्का सा ज्यादा है, यानी फोर पॉइंट कुछ समथिंग, यानी 5% तो होगा नहीं, तो लॉस इतना हो गया। चलिए नेक्स्ट।
Radha purchase a computer table for इतना and a centre table for इतना rupees, and she sold computer table 8% profit and profit. आगे बढ़ते हैं, with what percent should the sell the centre table to gain 10% overall. देखो ध्यान से, राधा जो है कंप्यूटर टेबल और सेंटर टेबल खरीदती है जिसकी कॉस्ट दी गई है। कंप्यूटर टेबल को 8% के profit पे बेच रहा है, सेंटर टेबल को किस परसेंट के profit पे बेचा जाए, मान लेता हूं एक्स परसेंट के profit पे बेचा जाए। ओवरऑल इंटायर दिया गया कितना 10, और रेशियो दिया गया है दोनों का, रेशियो निकाल सकते हैं कॉस्ट प्राइस का। हाँ, एक तो तरीका ये है, दूसरा वेटेड एवरेज लगा सकते हो। देखो ध्यान से, कॉस्ट प्राइस का रेशियो निकाल लो, 10,000 है, दूसरे केस में कितना है 5,000 है, रेशियो कितना हो गया टू इज टू वन। पहले वाले को कितने परसेंट के, 8% के profit में बेचा जा रहा है, दूसरे वाले को नहीं पता एक्स परसेंट के profit पे, और ओवरऑल इंटायर पता है, वेटेड एवरेज लगाओ, आठ इंटू टू सोलह प्लस वन इंटू एक्स यानी एक्स, ओवरऑल इन दोनों का सम यानी 3, और ओवरऑल इंटायर कितना आ रहा है 10%, यानी 16 plus x is equal to thirty, तो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी थर्टी माइनस सोलह यानी कितना हो गया 14%, क्योंकि हमें परसेंटेज में चाहिए था, तो यानी 14 यानी 14%। तो वेटेड एवरेज हमने आसानी से लगा लिया। चलिए next, a trader bought two article for 490, he sold at a loss of one बीस percent and other at a profit of सोलह percent. If the selling price of both the case is same, selling price same है, तो हमें बताना then the cost price of an article sold at 20% loss. ध्यान से देखो, मान लेता हूं ट्रेडर जो है दो है, एक पे उसको दोनों का कॉस्ट मिलाकर के कितना है 490, एक जगह पे हो रहा है 20% का लॉस, मान लेता हूं उसकी एक जगह कॉस्ट प्राइस है ए, उस पे 20% का लॉस यानी 80% में बेचा जाएगा, ए का 80%, और सेलिंग प्राइस सेम है is equal to cost price दूसरे का बी मान लो, उसमें क्या हो रहा है केस में 16% का profit बेचेगा कितना में 100 प्लस 16 यानी 116% में। सॉरी फॉर डेट। देखिए ध्यान से, परसेंटेज से <coughs> 4 से 20, 4 से 4 दूनी 8, 4 नवा 36, यानी ए बाई बी का रेशियो आ गया हमारे पास कितना आ गया 29 बाई 20, ये हमें पता चल गया। किसका रेशियो, कॉस्ट प्राइस का रेशियो। अब क्वेश्चन में आते हैं, क्या कहा जा रहा है, कॉस्ट प्राइस बताना है जहां पे 20% का लॉस हुआ था। 20% का लॉस कहां पे हुआ था, यहां पे हुआ था ना, तभी तो 80% में बेचा गया। यानी ए का कॉस्ट प्राइस बताना चाहिए, नहीं 29 यूनिट की वैल्यू बतानी है। दोनों मिलाकर के कितना है 49 यूनिट, 49 यूनिट की वैल्यू क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग 490, तो हमें 29 यूनिट की वैल्यू बतानी है क्योंकि एक वाला केस है 29 यूनिट, यानी 10 यानी 290।
Option number A correct answer हो जाएगा। चलिए next, by selling an article 640, okay, a person loss कितना का हो रहा है, 15% ऑफ इट्स सेलिंग प्राइस। ध्यान से देखो क्वेश्चन में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है, यहां पे स्टार मार्क कर लेना कि 15% का लॉस तो हो रहा है, लेकिन ऑफ इट्स सेलिंग प्राइस यानी सेलिंग प्राइस पे लॉस हो रहा है। At what price should he sell to gain 15% on its cost price. ध्यान से देखो 15% होता है थ्री बाई ट्वेंटी, लॉस मतलब माइनस, लेकिन कहा कहा जा रहा है कि जो लॉस हो रहा है सेलिंग प्राइस पे, यानी ये क्या है, सेलिंग प्राइस है, यानी अगर सेलिंग प्राइस हमारे पास कितना है 20 और 3 यूनिट का लॉस हुआ, यानी कॉस्ट प्राइस कितना रहा होगा 23, तभी तो 3 का लॉस होगा। आगे सेलिंग प्राइस थी कितनी 640, सेलिंग प्राइस कितना था 640, कितना टाइम्स में 32 गुना, यहां भी 32 टाइम्स करोगे तो हमें कॉस्ट प्राइस मिल जाएगा। तेईस दूनी छियालीस, कैरी हो गया चार, तेईस तिया उनहत्तर, उनहत्तर चार, नौ चार तेरह, यानी सेवेंटी थ्री, सेवन थर्टी सिक्स आ गया हमारे पास कॉस्ट प्राइस। अब देखो ध्यान से, सेवन थर्टी सिक्स कॉस्ट प्राइस है। अब इस कॉस्ट प्राइस पे हमें profit लेना है 15% का, 15% होता है थ्री बाई ट्वेंटी, profit मतलब प्लस, यानी मल्टीप्लाइंग फैक्टर बीस प्लस तीन यानी तेईस बाई बीस आ जाएगा। अब 2 से कैंसिल करोगे तो 2 से 10, 2 से दो तिया छः, दो छः के बारह, दो आठ सोलह। अब 23 का टेबल मैं हमेशा बोलता हूं कि वन टू थर्टी तक आपको टेबल आना चाहिए। 23 वाटा होता है एक सौ चौरासी, कैरी हो गया 18, तेईस छाके होता है एक सौ अड़तीस, एक सौ अड़तीस और आठ एक सौ छियालीस, एक सौ छियालीस और दस एक सौ छप्पन, कैरी हो गया पांच। तेईस तिया उनहत्तर, उनहत्तर और पांच नौ पांच चौदह, सॉरी सॉरी तेईस तिया उनहत्तर, उनहत्तर और पंद्रह बचा ना, एक सौ छप्पन था तो उनहत्तर और पंद्रह नौ पांच चौदह यानी चौहत्तर दस चौरासी, बाई टेन है तो डिवाइड कर बाई टेन करोगे तो एक अंक पे डेसिबल आ जाएगा राइट हैंड साइड से, यानी 846.4। कौन सा आंसर ये 23 का हमने टेबल डायरेक्टली पढ़ लिया और हमारा क्वेश्चन बन गया। चलिए next, a shopkeeper bought 20 KG sugar जिसकी कॉस्ट है कितनी पैंतालीस रुपए पर केजी, 25 केजी शुगर जिसकी कॉस्ट है पचास रुपए पर केजी, 35 केजी शुगर जिसकी कॉस्ट है चालीस रुपए पर केजी वो लाता है और उस पे चार सौ पचास रुपए का ट्रांसपोर्टेशन चार्ज देता है, यानी उस पे खर्च करता है एंड अदर एक्सपेंसेस, और मिक्स करता है ऑल थ्री वेराइटी को और बेच रहा है कितना, इतने रुपए पर केजी के हिसाब से। तो his profit percent of the entire transaction. सबसे पहले ध्यान से देखो, तीन तरह की वेराइटी है शुगर की, पहला का कॉस्ट कितना है पैंतालीस रुपए पर केजी और बीस केजी ला रहा है तो कॉस्ट कितना हो जाएगा बीस इंटू पैंतालीस प्लस दूसरे वाले के एक केजी का कॉस्ट कितना है, एक केजी का कॉस्ट कितना है पचास रुपए, तो पैंतीस केजी का कॉस्ट यानी पैंतीस इंटू पचास प्लस एक केजी का कॉस्ट कितना है, रुको रुको क्या मैं कर रहा हूं, गलती कर रहा हूं ना। पहले देखो एक केजी का कॉस्ट है 45, उसको उसको 20 केजी लाना है तो कॉस्ट कितना हो जाएगा 20 इंटू पैंतालीस प्लस दूसरे वाले केस में एक केजी का कॉस्ट है पचास रुपए तो 25 केजी का कॉस्ट 25 इंटू पचास प्लस तीसरे वाले केस में एक केजी का कॉस्ट कितना है चालीस रुपए, पैंतीस केजी लाना है तो कॉस्ट कितना हो जाएगा पैंतीस इंटू चालीस और उसके साथ साथ 450 रुपया ट्रांसपोर्टेशन पे लगाता है, नहीं 450, तो ये पूरा का पूरा क्या हो जाएगा कॉस्ट प्राइस आ जाएगा। चलो ऐड कर लो, देखो ध्यान से, ये हो गया 900 प्लस ये 25 पाँचे होता है 125 यानी 1250 प्लस पैंतीस चौके जीरो, पाँच चौके बीस, चार तिया बारह दो चौदह हो गया प्लस 450। ऐड कर रहे हैं फास्ट, देखो जीरो तो होगा ही होगा, पाँच पाँच दस, जीरो कैरी एक, चार चार आठ दो दस, दस और नौ उन्नीस, उन्नीस और एक बीस कैरी हो गया दो, एक एक दो, ध्यान से देखो एक एक दो और दो कैरी चार, यानी चार हजार आ गया हमारा। चार हजार क्या हुआ कॉस्ट प्राइस, कॉस्ट प्राइस कितना हो गया फोर थाउजेंड। अब सेलिंग प्राइस बताओ, सेलिंग प्राइस कितना होगा, तो ध्यान से देखो सेलिंग प्राइस एक को बेच रहा है कितने में, पचास, फिफ्टी टू पॉइंट फाइव जीरो में। एक केजी का एक केजी को बेच रहा है इतने रुपए में, तो कितना टोटल केजी खरीदा चीनी उसने, बीस केजी यहां, पच्चीस केजी यहां और पैंतीस केजी यहां, तीनों को ऐड करोगे तभी तो, क्योंकि ऑल थ्री को बेचने की बात बोला जा रहा है। तो ध्यान से देखो पैंतीस और बीस, सॉरी पैंतीस और पच्चीस साठ और बीस अस्सी, तो एक केजी के को बेच रहा है इतना में, तो अस्सी केजी को कितना में बेचेगा, तो सेलिंग प्राइस कितना हो जाएगा, देखो ध्यान से जीरो जीरो तो होगा, आठ पाँच चालीस, आठ दूनी सोलह चार बीस, आठ पाँच चालीस, चालीस और दो बयालीस, और दो डिजिट पे है यानी पॉइंट में, यानी बयालीस सौ आ जाएगा। सेलिंग प्राइस कितना है बयालीस सौ, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, दो से बीस, दो से इक्कीस, रेशियो हो गया। अब हमें profit परसेंट बताना है इंटायर में, यानी कितने का profit, एक का profit आउट ऑफ ट्वेंटी परसेंटेज में करना है, हंड्रेड से मल्टीप्लाई, यानी पांच परसेंट का ओवरऑल क्या हो गया profit. तो ये हमने आसानी से क्वेश्चन कर लिया, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था। तो इस वीडियो में इतना ही रहने देते हैं, हमारा एक पार्ट और बचेगा, इसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो आएगी profit and loss पूरी तरह से फिनिश हो जाएगा। वीडियो सेशन पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर दो, कमेंट्स करके बताओ कि इस सीरीज से आपको हेल्प मिला या नहीं, शेयर कर दो अदर फेसबुक, व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप में इस वीडियो को। जो भी नए हैं चैनल पे वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देंगे ताकि उनको नोटिफिकेशन मिल जाए। और पीडीएफ क्वेश्चन चाहिए जो मैं करा रहा हूं तो उसके लिए आप क्या कर सकते हो, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो और टेलीग्राम चैनल की लिंक इस वीडियो के कमेंट्स बॉक्स में मिल जाएगी।
और कभी भी कोई भी दिक्कत आती है आपको कहीं पे भी, तो आप क्या कर सकते हैं, यूट्यूब ऐप को ओपन कीजिए और ये टाइप कर लीजिए वहां पे यूट्यूब ऐप में Sudhir Sir Official, तो आप मेरे चैनल पे विजिट कर जाओगे, वहां पे प्लेलिस्ट ऑलरेडी बनी हुई है 120 डेज की, वहां से आप पूरी की पूरी सीक्वेंस वाइज आप देख सकते हो वीडियो को। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। थैंक यू, बाय, मिलते हैं।